इंसान को कठिनाइयों की आवश्यकता होती है, क्योंकि सफलता का आनंद उठाने के लिए ये ज़रूरी है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 31 अगस्त और देखेंगे सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की PDF फाइल वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों, मैं Unacademy पर पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे बनाए गए करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को हमारे Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। और वीडियो से थोड़ा सा फ़ायदा होता हो तो आप हमारा हौसला बढ़ाने के लिए प्लीज़ एक लाइक ज़रूर किया करिए। साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी मदद हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, एशियाई खेल 2018 में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय हेप्टाथलीट कौन बन गई हैं? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एशियन गेम 2018 में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय हेप्टाथलीट बन गई हैं स्वप्ना बर्मन। ठीक है, स्वप्ना बर्मन। देखिए दोस्तों, स्वप्ना बर्मन ने इंडोनेशिया में एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय हेप्टाथलीट बन गई हैं। हेप्टाथलॉन जो है तो जीत लिया है इन्होंने। और आपको बता दें कि उन्होंने दांत के में दर्द के बावजूद ये उपलब्धि हासिल की। ठीक है, दांत में दर्द के बावजूद जो है तो ये उपलब्धि हासिल की उन्होंने। और 21 वर्षीय बर्मन ने जो है तो दो दिनों से सात कार्यक्रमों कार्यक्रमों में 6026 अंक दर्ज किए और खिताब के लिए मार्ग में उन्होंने ऊंची कूद और जेवलिन थ्रो और इवेंट जीते और 60 फुट जो है तो और लंबी कूद में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। अब ये हेप्टाथलीट इवेंट होता क्या है तो इसके बारे में आप जान लीजिए। आपको बता दें कि महिलाओं के आउटडोर हेप्टाथलीट में सात इवेंट शामिल हैं। टोटल इसमें सात इवेंट शामिल हैं, जिसमें पहले दिन जो है तो पहले चार का आयोजन होता है और दूसरे दिन शेष तीन का आयोजन होता है। अब ये कौन से सात इवेंट आपको बता देता हूँ। Hundred metre hurdle first number पर, सेकंड नंबर पर ऊंची कूद, थर्ड नंबर पर है गोला फेंक, फोर्थ पर है 200 मीटर, फिफ्थ पर है लंबी कूद और सिक्स पर है भाला फेंक यानी जेवलिन थ्रू, सेवेंथ इवेंट है एट आठ सौ मीटर। तो ये सात इवेंट होते हैं इस हेप्टाथलीट में, है ना। ये महिलाओं का आउटडोर हेप्टाथलीट है ये, ठीक है। और आपको बता दें दोस्तों, दो हज़ार अठारह जो एशियन गेम्स हो रहा है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पालेमबांग शहरों में हो रहा है। इसका शुभंकर है भिन्न भिन्न काका और अतुंग, ठीक है। ये याद रखिएगा, मैं बार बार रिवीजन कर रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें कंठस्थ हो जाएँ। यहाँ पे दोस्तों बात करें विनेश फोगट की, तो इन्होंने भी बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है तो क्वेश्चन इनसे पूछा जाना है। आपको बता दें कि इंडोनेशिया में इन्होंने एशियाई खेलों में भारत को जो है तो 50 किलो वर्ग के फ्री स्टाइल में इन्होंने एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं, ठीक है। विनेश फोगट जो है इन्होंने 50 किलो वर्ग के फ्री स्टाइल में जापान की यूकी आई यूकी आयरी को हराया। किसको हराया है? यूकी आयरी को हराया है। और इन्होंने इतिहास बनाया है क्योंकि एशियन गेम्स में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई है। तो ये आप विनेश फोगट से रिलेटेड क्वेश्चन याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वहीं बात करें यहाँ पे राही सरनोबत की दोस्तों, तो आपको बता दें कि राही सरनोबत में जो है तो इन्होंने 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा जीती है, ठीक है। महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा जीती है और इतिहास में इन्होंने भी स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर बन गई हैं। तो यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में और ये इतिहास में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर बन गई हैं राही सरनोबत, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। वहीं बात करें दोस्तों नीरज चोपड़ा की, तो आपको नीरज चोपड़ा से रिलेटेड कल ही मैं क्वेश्चन बताया था कि नीरज चोपड़ा जो तो एशियाई खेलों में स्वर्ण जीतने वाले पहले भारतीय जेवलिन थ्रोवर बन गए हैं, ठीक है। ये गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय जेवलिन थ्रोवर बन गए हैं। ये 20 वर्षीय जूनियर विश्व रिकॉर्ड धारक ने इन्होंने 88.06 मीटर की दूरी तक जो है तो भाला फेंका था, ठीक है। तो जेवलिन थ्रोवर बन गए हैं, गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले जो है तो भारतीय बन गए हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट तीनों के चारों के चारों क्वेश्चन है। एशियन गेम्स से रिलेटेड क्वेश्चन आपके आगामी एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट जो है तो ये टॉपिक है, ठीक है। और यहाँ पे आपको बता दें कि इससे पहले के एशियन गेम्स हुआ था दोस्तों 2014 का, वो हुआ था दक्षिण कोरिया के इंचियोन में। और नेक्स्ट जो होगा एशियन गेम्स वो होगा चाइना के हांगजू शहर में। कहाँ पे? चाइना के हांगजू शहर में होगा ये। तो इतने सारे फैक्ट आपको याद रखना है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसके अलावा आपको बता दें कि एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? वो थी कमलजीत संधू, ठीक है। एशियन गेम्स में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला थी कमलजीत संधू। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2018 में ट्रिपल जंप में अमरिंदर सिंह ने कौन सा पदक जीता है? तो एशियन गेम 2018 में ट्रिपल जंप में अमरिंदर सिंह ने जो दोस्तों स्वर्ण पदक जीता है, इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि अमरिंदर सिंह ने एशियाई खेलों में ट्रिपल जंप में 16.77 मीटर के प्रयास के साथ भारत के 48 वर्ष के लंबे इंतजार को समाप्त करते हुए इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। आपको बता दें कि एशियाई खेलों में पुरुषों के ट्रिपल जंप में भारत का आखिरी स्वर्ण पदक 1970 में मोहिंदर सिंह गिल ने जीता था। कब जीता था? 1970 में आखिरी पदक इन्होंने मोहिंदर सिंह गिल ने जीता था। आपको बता दें कि अरपिंदर ने 2014 में राष्ट्रमंडल खेलों में कांस्य पदक जीतने के बाद से बहु खेल आयोजनों में से कोई पदक नहीं जीता था। इस बार उन्होंने अपने तीसरे प्रयास में 16.77 मीटर की सर्वश्रेष्ठ छलांग लगाई है। तो एशियाई खेल 2018 में ट्रिपल जंप में जो है तो अरपिंदर सिंह ने कौन सा पदक जीता है? इन्होंने जीता गोल्ड मेडल। यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि इंडोनेशिया में जो एशियाई खेल चल रहे हैं और इंडोनेशिया की राजधानी है दोस्तों वो है जकार्ता, और इंडोनेशिया के जो प्रेसिडेंट है वर्तमान में है जोको विडोडो। जोको विडोडो वर्तमान प्रेसिडेंट है। और जकार्ता में एक बहुत महत्वपूर्ण संस्थान का मुख्यालय है, आसियान का हेडक्वार्टर है जकार्ता में। Association of South East Asian Nations, Association of South East Asian Nations ASEAN का फुल फॉर्म है। आसियान की स्थापना हुई थी 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को।
और आपको बता दें कि आसियान का भी हाल ही में तैंतीसवां शिखर सम्मेलन हुआ था सिंगापुर में, ठीक है, 2018 में तैंतीसवां शिखर सम्मेलन सिंगापुर में, और आसियान का अगला शिखर सम्मेलन होगा 2019 में थाईलैंड में। तो ये आप फैक्ट याद रखिएगा, सम्मेलन से रिलेटेड भी क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है दोस्तों। और आपको बता दें कि ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम महिला कौन थी? वो थी मैरी लीला राव। ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम महिला कौन थी? मैरी लीला राव। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और ओलंपिक में कोई पदक जीतने वाली प्रथम महिला थी कर्णम मल्लेश्वरी। कौन थी? कर्णम मल्लेश्वरी ओलंपिक में कोई पदक जीतने वाली प्रथम महिला थी, ठीक है, इन्होंने कांस्य पदक जीता था। चलिए तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथे बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन की शुरुआत कहाँ हो गई है? तो आपको मैं पहले ही बताया था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चौथे बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन की शुरुआत हो गई है काठमांडू में। कहाँ पे? काठमांडू में इसकी शुरुआत हो गई। देखिए दोस्तों, काठमांडू नेपाल में चौथे बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन की शुरुआत हुई है। और दो दिवसीय शिखर सम्मेलन में जो तो आतंकवाद का मुकाबला करने, क्षेत्रीय कनेक्टिविटी बढ़ाने और व्यापार को बढ़ावा देने पर मुख्य केंद्रण के साथ आयोजित किया गया है, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा बता दें, शिखर सम्मेलन का विषय था towards a peaceful prosperous sustainable Bay of Bengal region. और आपको बता दें कि मोदी जी शिखर सम्मेलन द्वारा बिम्स्टेक देशों के नेताओं के साथ द्विपक्षीय वार्ता करेंगे। थोड़ा सा बिम्स्टेक के बारे में आपको बता दें दोस्तों, इसका फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. BIMSTEC का फुल फॉर्म क्या है? Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसकी स्थापना हुई थी 6 जून उन्नीस सौ संतानवे को। कब हुई थी? 6 जून उन्नीस सौ संतानवे इसका गठन हुआ था। बिम्स्टेक का पहला शिखर सम्मेलन हुआ था 2004 में, ठीक है, बैंकॉक, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में। और 2014 में इससे पहले शिखर सम्मेलन हुआ था तो म्यांमार में नेपीत्या में, ठीक है, नेपीत्या में इससे पहले शिखर सम्मेलन 2014 का हुआ था, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों कि इसमें जो कंट्री हैं बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड शामिल हैं। और समूह जो तो ये ग्रुप जो है वैश्विक आबादी का 22 प्रतिशत हिस्सा है और वर्तमान में अध्यक्षता कर रहा है नेपाल, बिम्स्टेक के वर्तमान अध्यक्ष नेपाल है, ठीक है। और आपको कुछ और शिखर सम्मेलन बता देता हूँ जो अभी हाल ही में आयोजित हुए हैं। तो ब्रिक्स का भी हाल ही में शिखर सम्मेलन हुआ है साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में, ठीक है। ब्रिक्स का भी हाल ही में दो हज़ार अठारह में शिखर सम्मेलन हुआ है साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में, तो ये आपको याद रखना है। बात करें नेपाल की तो राजधानी है काठमांडू, पीएम है केपी शर्मा ओली और काठमांडू के जो वर्तमान में प्रेसिडेंट है वो है विद्या देवी भंडारी, ठीक है। तो चौथे बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन की शुरुआत कहाँ हो गई है? नेपाल की राजधानी काठमांडू में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और एडीबी ने एमपी में सिंचाई में सुधार के लिए कितने बिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं?
तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा 375 यानी ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों, भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी ने मध्य प्रदेश में सिंचाई नेटवर्क और सिस्टम दक्षता का विस्तार करके दोगुनी कृषि आय में योगदान के लिए 375 मिलियन डॉलर ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश सिंचाई क्षमता सुधार परियोजना एक लाख पच्चीस हज़ार हेक्टेयर का नया अत्यधिक कुशल और जलवायु लचीला सिंचाई नेटवर्क विकसित करेगी और 400 से अधिक गांवों में जल उपयोग दक्षता में सुधार करेगी, जिससे एमपी में 8 लाख से ज़्यादा लोग लाभान्वित होंगे। ठीक है, आपको बता दें दोस्तों, एशियाई विकास बैंक के बारे में इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियासठ में। कब हुआ था एशियाई विकास बैंक की स्थापना? उन्नीस सौ छियासठ में। एक क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, इसलिए आपको याद रखना है। और एक क्षेत्रीय विकास बैंक है, एडीबी का मुख्यालय कहाँ पे है? फिलीपींस मनीला में। कहाँ पे हेडक्वार्टर इसका? फिलीपींस मनीला में जो तो एडीबी का मुख्यालय है, आप याद रखिएगा। और वर्तमान में एशियाई विकास बैंक के जो प्रेसिडेंट है वो है ताकेहिको नाकाओ। कौन है इस बैंक के प्रेसिडेंट वर्तमान में? ताकेहिको नाकाओ वर्तमान में प्रेसिडेंट है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा। तो भारत और एडीबी ने एमपी में सिंचाई परियोजना में मध्य प्रदेश में सिंचाई क्षमता में सुधार के लिए कितने मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 375 मिलियन डॉलर। चलिए, एमपी की जो वर्तमान सीएम है वो है शिवराज सिंह चौहान, राजधानी है भोपाल, वर्तमान गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। आपको बता दें यहाँ पे एक एक्स्ट्रा फैक्ट, आनंदीबेन पटेल वर्तमान में दोस्तों छत्तीसगढ़ की भी राज्यपाल हैं, क्योंकि अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ के जो राज्यपाल थे बलराम दास जी टंडन का उनका हाल ही में निधन हो गया था पद पर रहते हुए। अतिरिक्त प्रभार संभाल के रखा है आनंदीबेन पटेल ने छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का, तो ये भी आप याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, जैव प्रौद्योगिकी विभाग और अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने कितने समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो जैव प्रौद्योगिकी विभाग और अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। आपको बता दें जैव प्रौद्योगिकी विभाग और विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय और अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने स्वच्छ ऊर्जा संक्रमण के लिए एनहांसिंग इनोवेशन पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। और आपको बता दें समझौता ज्ञापन भारत में स्वच्छ ऊर्जा प्रौद्योगिकी के अनुसंधान, विकास और प्रदर्शन में तेजी लाने के लिए स्वच्छ ऊर्जा नवाचारों के समर्थन में सहयोग को गहरा बनाने की कोशिश करता है। आपको बता दें कि भारत दुनिया भर में नवाचार के लिए नीति निर्माण के लिए डेटा की पीढ़ी का समर्थन करने और बेहतर नीति कार्य के ज्ञान में सुधार करने में मदद करेगा। यहाँ पे आपको एक फैक्ट बता देता हूँ जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। वर्तमान में जो भारत के विज्ञान और प्रौद्योगिकी और पृथ्वी विज्ञान, पर्यावरण और वन जलवायु परिवर्तन के मंत्री हैं वो डॉक्टर हर्षवर्धन है। ठीक है, विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्री, पृथ्वी विज्ञान, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन के मंत्री कौन है वर्तमान में? डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह। तो जैव प्रौद्योगिकी विभाग और अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने कितने समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूगल ने भारतीय प्रकाशकों के लिए नए मंच की घोषणा की है, उसका नाम क्या है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नौलेखा। देखिए दोस्तों, गूगल ने नई दिल्ली में आयोजित गूगल फॉर इंडिया इवेंट के अपने चौथे संस्करण में परियोजना नवलेखा की घोषणा की है। आपको बता दें कि मुद्रित प्रतियां बेचने की परेशानी का सामना किए बिना क्षेत्रीय भाषाओं के भारतीय प्रकाशकों को अपनी सामग्री ऑनलाइन प्रकाशित करने के लिए परियोजना नवलेखा लॉन्च की गई है। आपको बता दें कि नवलेखा की आधिकारिक वेबसाइट आसानी से उपयोगकर्ताओं द्वारा व्याख्या की जा सकती है और उपयोगकर्ता विशेषज्ञों से अपनी प्रकाशक वेबसाइट स्थापित करने में सहायता भी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें यहाँ पे गूगल के बारे में, तो गूगल की दोस्तों स्थापना हुई थी चार सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को स्थापना हुई थी, चार सितंबर 1998 में। ठीक है, गूगल के बारे में तो आप सबको पता है, बहुत बड़ा सर्च इंजन है और बहुत बड़ी कंपनी है वर्ल्ड की। तो और इसके जो फाउंडर थे दोस्तों गूगल के, वो थे लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन। फाउंडर कौन थे गूगल के? लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन। तो आप सब गूगल तो यूज़ करते होंगे बहुत सारा, तो फाउंडर्स आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में पूछे जाते हैं। लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन फाउंडर हैं। और वर्तमान जो सीईओ दोस्तों भारतीय मूल के सुंदर पिचाई, वर्तमान सीईओ हैं गूगल के भारतीय मूल के सुंदर पिचाई, बहुत इंपॉर्टेंट है। Chief executive officer Sundar Pichai हैं। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो गूगल ने भारतीय प्रकाशकों के लिए नए मंच की घोषणा की, उसका क्या नाम है? नवलेखा। चलिए अब देख लेते हैं कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय जेवलिन थ्रोवर कौन बन गए हैं? इसका राइट आंसर था दोस्तों ऑप्शन बी नीरज चोपड़ा। ठीक है, लगभग सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं आज का क्वेश्चन, आज का सवाल क्या है। आज का सवाल है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के न्यूयॉर्क कार्यालय का सहायक महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? यदि आपने वीडियोस देखे होंगे तो आपको आंसर पता होगा। ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, यदि आपको राइट आंसर पता है तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, सभी कमेंट रीड करता हूँ। बहुत कम लोग कमेंट करते हैं, मैं आपके साथ इतना जो तो एक्टिव रहता हूँ, लेकिन आप लोग कमेंट करने में भी जो है तो पता नहीं क्या प्रॉब्लम है दोस्तों। आपको कमेंट जरूर करिए दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा लोग दो से तीन हज़ार लोग आज कमेंट करेंगे। और वीडियो तो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा दोस्तों, इससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सअप ग्रुप में, ताकि उनकी भी मदद हो सके, उनकी हेल्प हो सके। ठीक है, और आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए दोस्तों, वहाँ पे मैं मैथ्स की हैंड रिटन नोट्स देने वाला हूँ। Online Study Point ऑफिशियल के नाम से हमारा फेसबुक पेज है, अपने फेसबुक ऐप से आप सर्च कर सकते हैं या फिर लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ठीक है, Instagram पे और टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए, लिंक सब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ठीक है, तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।